Hello everyone, welcome to foundation classes by Amit. अगर आप chandigarh prt एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये क्लासेस आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और आज का जो सेशन है इसको आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। आज के सेशन में हम साइंस के, आपके साइंस के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं वो मैं आपके लिए लेके आया हूं। तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट है, कोई इश्यू है, कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हैं तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज या फिर डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारी application foundation classes by Amit को अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने का जो लिंक है वो भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए, जैसा कि आप सभी ने बोला था कि आपको सिर्फ और सिर्फ नोट्स चाहिए ताकि आप कम समय में उनको रिवाइज कर सकें, तो हमने हमारी एप्लीकेशन के अंदर जो आपका नोट्स का जो कोर्स है उसको लॉन्च कर रखा है। आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इस कोर्स को प्राप्त कर सकते हैं। इन सभी पीडीएफ का आप प्रिंट निकलवा पाएंगे और इस कोर्स के साथ ही आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दो टेस्ट सीरीज मिल रही हैं, एक आपकी सोशल साइंस की और एक आपकी साइंस की। ये आपकी चैप्टर वाइज होंगी, जैसे कि अट्ठाईस चैप्टर आपके किस में हैं, सोशल साइंस के अंदर हैं, तो वो सभी एमसीक्यू आपको मिल जाएंगे। प्लस में सोलह चैप्टर आपके साइंस के हैं तो वो सभी एमसीक्यू हैं, वो भी आपको मिल जाएंगे। तो इस कोर्स को आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके जाकर ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ टेस्ट सीरीज ही चाहिए जिसमें आपको सोशल साइंस और साइंस दोनों टेस्ट सीरीज मात्र निन्यानवे रुपए में आपको ये टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी। तो अगर आपको सिर्फ और सिर्फ टेस्ट सीरीज चाहिए तो भी आप एप्लीकेशन में जाकर इस टेस्ट सीरीज को परचेज कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। देखिए, निम्नलिखित में से गलत कथन को पहचानिए। आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से गलत कथन को पहचानिए। फर्स्ट ऑप्शन है आपका, अम्लों का स्वाद खट्टा होता है और नीले लिटमस पत्थर को ये लाल कर देते हैं। आप बताइए ये करेक्ट है या नहीं है। देखिए, ये आपके एकदम करेक्ट स्टेटमेंट है। जो आपके अम्ल होते हैं ना, उनका जो स्वाद है वो आपका खट्टा होता है। जैसे आपने इमली खाई, कैसी है? खट्टी है, उसका स्वाद जो है वो अम्लीय है, खट्टा स्वाद है, ठीक है। और जो अम्ल जो होते हैं वो नीले लिटमस पत्थर को लाल कर देते हैं। अब मैंने इसको याद करने की आपको ट्रिक भी बताई है, जो मैं हमारा वीडियो कोर्स है उसके अंदर मैंने इसको याद करने की ट्रिक बताई थी। अमल।
अब अमल में क्या लिखते हैं हम, लास्ट में ले आता है ना, लेल, यानी कि लाल, यानी कि नीले लिटमस पत्र को क्या करेंगे, लाल करेंगे। यानी कि आखिर से याद रखिए आप, अमल में लाल आ रहा है तो लास्ट में लाल आएगा लाइन के अंदर, तो ये क्या करते हैं, नीले लिटमस पत्थर को लाल करते हैं। आप ऐसे याद रख सकते हो कि नीले के बाद क्या आएगा, लाल आएगा, क्योंकि अमल के अंदर लास्ट में एल आ रहा है, ले आ रहा है, ले, तो इसलिए अमल जो होते हैं वो नीले लिटमस पत्थर को लाल करते हैं और उनका स्वाद क्या होता है, आपका खट्टा होता है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट है, श्वेत कपड़े पर लगे सब्जी के दाग पर क्षारकीय साबुन लगाने पर जो दाग का रंग है वो लाल गुलाबी होता है। अब इस स्टेटमेंट के बारे में बताइए आप। देखिए ये जो स्टेटमेंट है ये आपकी गलत है। जब श्वेत कपड़े पर अगर सब्जी के दाग लग रहे हैं ना, तो आप जब आप उसको क्षार के साबुन से जब उसको धोएंगे, आप उस पर दाग का रंग लगाएंगे तो जो रंग है ना वो आपका लाल भूरा होता है, लाल गुलाबी नहीं होता। कैसा होता है, लाल भूरा रंग हो जाएगा, लाल भूरा रंग। आप इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका, लिटमस एक कृत्रिम सूचक है और हल्दी एक प्राकृतिक सूचक है। देखिए ये भी स्टेटमेंट क्या है आपकी, गलत है। ठीक है, मैंने आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए क्वेश्चन डाला था, ये स्टेटमेंट भी आपकी गलत है। जो हल्दी है ये भी आपका प्राकृतिक सूचक है और जो लिटमस होता है ना, लिटमस पत्थर, वो भी क्या है आपका कृत्रिम नहीं है, ये भी आपका प्राकृतिक सूचक ही होता है, याद रखिएगा आप। ठीक है, और एक होता है क्षारकों का स्वाद कैसा होता है, आपका कड़वा होता है। कैसा होता है, कड़वा होता है। तो ये स्टेटमेंट आपकी सही है। तो हमसे पूछा था कि निम्नलिखित में से गलत कथन को पहचानिए, तो गलत कथन कौन से हैं आपका, बी और सी। ठीक है, बी एंड जो सी है वो आपके गलत कथन है, आप समझ गए होंगे। आप देखते हैं एक्सप्लेनेशन को। देखिए ये सारी चीजें हमने हमारे जो नोट्स है ना, नोट्स के अंदर कवर कर रखी हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा जो एसएसटी है उसको हमने वीडियो कोर्स के अंदर कंप्लीट कर लिया है। अब साइंस की बारी है, साइंस भी हमने काफी कवर कर रखी है। दो से तीन दिन में आपकी साइंस कंप्लीट, हिंदी आपकी कंप्लीट हो चुकी है, इंग्लिश आपकी कंप्लीट हो चुकी है। अब हमें सिर्फ और सिर्फ जो मैथमेटिक्स वाला जो पोर्शन है ना उस पर बहुत अच्छे से काम करना है। ठीक है, और समय से पहले आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और एकदम बेस्ट तरीके से होगा, इस बात को आप याद रखिएगा। ठीक है, तो अगर जिनको वीडियो कोर्स चाहिए ना तो एप्लीकेशन में जाके ऑल सब्जेक्ट वाला जो वीडियो कोर्स है उनको वो ले सकते हैं। अब देखिए आप एक्सप्लेनेशन को कि भोजन का स्वाद कैसा होता है, खट्टा एवं कड़वा स्वाद भोजन में विद्वान अम्ल एवं क्षारक के कारण होता है। अगर अम्ल होंगे तो स्वाद कैसा मिलेगा आपको, खट्टा मिलेगा। अगर क्षार होंगे तो स्वाद कैसा मिलेगा आपको, कड़वा मिलेगा। ठीक है, अम्ल एवं क्षारक एक दूसरे के प्रभाव को खत्म करते हैं। अब इस लाइन का मतलब क्या है, मैंने वीडियो कोर्स के अंदर बहुत डिटेल से बताया है कि अम्ल और जो क्षार होते हैं ना, एक दूसरे के प्रभाव को खत्म कर देते हैं। आपने काफी बार देखा होगा आपके पेट में क्या होती है, जलन होती है।
मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जांपल दे रहा हूं। आपके पेट में क्या होती है, कई बार जल जलन होती है, तो हम बोलते हैं ना पित्त बन गया, यानी कि एक तरह से वो अमल बन गया, हमारे पेट में अमल बन चुका है। तो उस अमल की वजह से हमारे पेट में क्या हो रही है, जलन हो रही है। तो हम क्या करते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं और दवाई लेते हैं। तो वो जो दवाई देते हैं ना, वो दवाई में क्या होता है, वो क्षारक दवाई होती है। और अगर हम नॉर्मल बात करें तो हम मैग्नीशिया बोलते हैं, मैग्नीशिया, ठीक है, हम वो लेते हैं, ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बोला जाता है उसको, एम जी ओ एच की होल ट्वाइस, ये उसका फॉर्मूला होता है, एम जी ओ एच की होल ट्वाइस, यहाँ पे नीचे टू आएगा, ठीक है। ये आपका मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बोलते हैं। इसकी जो प्रकृति है ना, ये आपकी क्षारक ही होती है। कैसा होता है, यानी कि क्षार होता है, क्षार। तो पेट में क्या है, हमारा अमल बढ़ चुका है, अमल के अंदर जब क्षार जाके मिलेगा ना, तो जो इसका अमल का जो प्रभाव होता है ना, उसको वो खत्म कर देता है। और वो जैसे ही प्रभाव खत्म होता है, हमारे पेट की जो जलन है ना, वो आपकी खत्म हो जाती है। तो इसलिए बोला गया है अमल एवं क्षारक एक दूसरे के प्रभाव को खत्म करते हैं। अगर अम्लीय प्रकृति ज्यादा बढ़ गई तो आप क्षार की दवाई दे दीजिए, अगर आपके अंदर क्षारकीय प्रकृति ज्यादा बढ़ गई तो आप अम्लीय दवाई दे दीजिए, ठीक है ना। जैसे मिट्टी है, मिट्टी में कई बार क्षारकता बढ़ जाती है, तो अम्लीय जो पोषक तत्व है ना, वो मिलाए जाते हैं। अगर अम्लीयता बढ़ जाती है तो जो क्षारक पोषक तत्व होते हैं ना, वो मिट्टी के अंदर मिलाए जाते हैं, ठीक है। तो अम्ल एवं जो क्षारक होते हैं वो एक दूसरे के प्रभाव को खत्म करते हैं। इस लाइन का मतलब ये है, ठीक है। आगे देखते हैं, अम्लों का जो स्वाद है वो आपका खट्टा होता है और ये नीले लिटमस पत्र को क्या कर देते हैं, आपका लाल कर देते हैं, मैं बता चुका हूं, ठीक है। जबकि जो क्षारक हैं, क्षारकों का जो स्वाद है वो कैसा होता है, आपका कड़वा होता है। क्षारक का मतलब हो गया आपका बेसिक, बेस। अम्ल का मतलब होता है एसिड। अगर आप इंग्लिश के अंदर पूछना चाहते हैं तो देखिए अम्ल को बोलते हैं एसिड, और जो क्षारक होते हैं क्षारक को बोलते हैं बेस, ठीक है। तो जो आपका एसिड है उनका स्वाद खट्टा होता है और नीले लिटमस पत्थर को लाल करते हैं, जबकि जो क्षारक हैं उनका स्वाद कैसा होता है, आपका कड़वा होता है। और ये जो होते हैं ना, वो लाल को नीला करते हैं। क्या करते हैं, लाल को नीला करते हैं, याद रखिएगा। अब देखिए आप लिटमस के बारे में कि लिटमस क्या है, एक प्राकृतिक सूचक है, यानी कि आपको नेचुरल प्रकृति के अंदर मिल जाता है। और इसी प्रकार जो आपकी हल्दी है ना, टर्मेरिक, जो हल्दी है आपकी, वो भी क्या है, आपका एक प्राकृतिक ही सूचक है। इस बात को आप याद रखिएगा। और देखिए हल्दी के ऊपर जो क्वेश्चन है ना आपका, एस्टेट जो अभी हुआ था ना, पांच से दस दिन पहले जो एस्टेट हुआ है, एस्टेट के एग्जाम में भी हल्दी वाला क्वेश्चन पूछा गया था कि हल्दी किस तरह का आपका सूचक है, ठीक है। ये ये क्वेश्चन आपका एस्टेट के अंदर दो हज़ार तेईस वाले में पूछा गया है। आगे देखिए, श्वेत कपड़े पर लगे सब्जी के दाग पर जब क्षारकीय प्रकृति वाला साबुन रगड़ते हैं तब उसके धब्बे का रंग कैसा होता है, भूरा लाल हो जाता है, गुलाबी नहीं होता, कैसा होता है, भूरा लाल हो जाएगा। लेकिन कपड़े को अत्यधिक जल से धोने के पश्चात वह फिर से कैसा हो जाता है, आपका पीले रंग का हो जाएगा। अगर आपने कपड़े को बार बार फिर से धोया ना, तो जो सब्जी का जो दाग था, जो धब्बा था आपका, वो फिर से कैसा हो जाएगा, आपके पीले रंग का हो जाएगा, याद रखिएगा। अब ये आगे है, ये भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब इसमें क्या याद रखना है, अम्ल एवं क्षारक की जांच के लिए अगर आपसे सिंथेटिक, सिंथेटिक का मतलब हो गया कृत्रिम, या आप संश्लेषित भी बोल सकते हैं, अगर सूचक आपसे पूछे जाए ना कि सिंथेटिक सूचक कौन से हैं, कृत्रिम सूचक कौन से हैं, अगर आपसे पूछा जाए संश्लेषित जो सूचक हैं वो कौन से हैं, तो आप बताएंगे मेथिल ऑरेंज या मिथाइल ऑरेंज जिसे हम बोल देते हैं, और फिनाइलएफ्थलीन, ये आपके कृत्रिम सूचक के अंतर्गत अंतर्गत आते हैं। जैसे आपकी हल्दी हो गई, ठीक है, हल्दी वगैरह है, ये किसमें आएंगे, हल्दी हो गया, लिटमस हो गया, ये आपके प्राकृतिक सूचक में आएंगे। आगे भी मैं बताऊंगा, काफी है आपके प्राकृतिक सूचक आपको आगे मिल जाएंगे। और देखिए ये सभी चीजें हमने नोट्स में कवर कर रखी हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या होगा आपका, बी एंड सी। क्यों? क्योंकि ये जो कलर है वो आपका लाल गुलाबी नहीं, लाल भूरा होगा। और लिटमस कैसा है, एक प्राकृतिक सूचक है, और हल्दी कैसी है, ये भी एक प्राकृतिक सूचक है आपकी। तो इसलिए बी और जो सी स्टेटमेंट थी, ये दोनों स्टेटमेंट आपकी गलत थी। मैंने थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए दोनों ऑप्शन में डाल दिया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। एक्सप्लेनेशन आप समझ चुके हैं। अब देखिए, हाँ अच्छा, जैसा कि मैंने आपको बताया ना, आपका ऑल सब्जेक्ट वाला जो कोर्स, जैसे मैंने साइंस का ये टॉपिक आपको समझाया अभी जस्ट, इसी तरह से वीडियो में हमने हर एक चीज को बहुत ही अच्छे से डिस्कस किया है। आपकी एसएसटी कंप्लीट हो चुकी है, जिसमें वीडियो पीडीएफ सब कुछ कंप्लीट है। सोलह टेस्ट हैं इस कोर्स में, ऑल सब्जेक्ट वाले कोर्स में जो दो टेस्ट सीरीज है ना, वो भी आपको मिल जाएंगी। जैसे एसएसटी हमारी कंप्लीट हो गई तो आप वीडियो देखिए, जो नोट्स है उनको रिवाइज कीजिए, उसके बाद आप लगातार टेस्ट दीजिए, ठीक है ना। तो आपके जो अट्ठाईस चैप्टर हैं टोटल, वो सभी एमसीक्यू मिल जाएंगे आपको। तो साथ ही साथ आपकी प्रैक्टिस भी चलती रहेगी। साइंस है आपकी कुछ ही बची है, दो से तीन दिन में साइंस आपकी एंड हो जाएगी। हिंदी एंड हो चुकी, इंग्लिश एंड हो चुकी है हमारी। तो उसके बाद जो आपका आईसीटी का पोर्शन है, मैथमेटिक्स एनसीईआरटी का पोर्शन है, हम बहुत ही अच्छे से बहुत ही डिटेल से अब स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। और कंप्लीट समय हमारा जो मैथमेटिक्स है एनसीईआरटी वगैरह का, उन्हीं पे ही रहेगा, आपका कुछ भी स्किप नहीं होगा, इस बात को आप याद रखिएगा। तो अगर आप इस कोर्स को लेना चाहते हैं ना, तो मात्र तेरह सौ उनचास रुपए में आप एप्लीकेशन में जाके इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगर आपको सिर्फ और सिर्फ सिक्स सब्जेक्ट ही पढ़ने हैं, जैसे कि आपकी सोशल साइंस हो गई, आपकी साइंस हो गई, हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस का पोर्शन, जिसमें मैं आपको वन ईयर की जो करंट अफेयर है वो प्रोवाइड करवाऊंगा, और वो भी हम स्टार्ट कर देंगे अब जल्दी, ठीक है। तो ये सब चीजें अगर आपको लेनी है ना, तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, और एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अपने फोन नंबर से रजिस्टर करके आप इसको ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए आप, लिटमस विलयन। हमने पढ़ा ना भी लिटमस पत्थर के बारे में, तो इसी तरह से आपका लिटमस विलयन होता है। तो लिटमस विलयन जब न आपका अम्लीय हो और न ही आपका क्षारीय हो, तब जो ये विलयन है ना, इसका रंग है ना वो कैसा होगा। एक तो होता है लिटमस पत्थर, एक होता है लिटमस विलयन। एक, एक पर आपसे एक आपके पास एक प्रकार से एक लिक्विड है जिसे हम लिटमस विलयन बोल रहे हैं। तो लिटमस विलयन जब न तो आपका अम्लीय होता है यानी कि एसिडिक वो नहीं है, और ना ही आपका वो क्षारीय है, यानी कि बेसिक भी नहीं है, ठीक है ना, तब उसका जो रंग है ना, उस विलयन का रंग वो आपका कैसा होता है, ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए आप, श्वेत कलर होगा, बैंगनी कलर होगा, गुलाबी कलर होगा या फिर लाल भूरा कलर होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ना, वो आएगा आंसर नंबर बी, कि जब आपका जो लिटमस विलयन है उसमें कोई भी नहीं होता ना, ना अम्लीय होता है और ना ही उसकी प्रकृति क्षारीय होती है, ना ही वो अम्लीय प्रकृति का है ना ही वो क्षारीय प्रकृति का है, उस समय जो विलयन का रंग है वो आपका बैंगनी होता है। याद रखिएगा। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आपको करा रहा हूं, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्सप्लेनेशन को देखिए आप कि लिटमस विलयन बैंगनी रंग का रंजक होता है जो किस ग्रुप से, आपके थैलोफाइटा समूह से होता है। थैलोफाइटा समूह का एक पौधा है, क्या नाम है, लाइकेन, जिसे हम लिचेन भी बोलते हैं, लिचेन या लाइकेन, इस पौधे से निकाला जाता है आपका लिटमस विलयन, याद रखिएगा। प्राय इसे सूचक की तरह उपयोग करते हैं, हाँ बिल्कुल करते हैं। हमने जस्ट अभी देखा ना, जो लिटमस है वो आपका क्या कर देता है, नीले को लाल और लाल को नीला, हमने पढ़ा है अभी। लेकिन देखिए लिटमस विलयन जब न तो अम्लीय होता है और न ही क्षारकीय होता है, तब यह बैंगनी रंग का होता है। मिल गया आंसर आपको। बहुत सारे प्राकृतिक पदार्थ जैसे कि लाल पत्ता गोभी, अब ये प्राकृतिक सूचक है ये सारे के सारे, जैसे लाल पत्ता गोभी हो गई, आपका हल्दी हो गया, उसके बाद आपका हाइड्रेजिया ये पौधा है, आपका पेटूनिया ये भी एक पौधा है, और जेरानियम ये भी क्या है, आपका पौधा है। इन पौधों के जो फूलों की रंगीन पंखुड़ियां होती है ना, वो भी आपकी एक सूचक की तरह यूज की जाती हैं, और इन्हें हम अम्ल क्षारक सूचक या कभी-कभी केवल सूचक भी कहते हैं। क्या कहते हैं, अम्ल क्षारक सूचक या कभी-कभी केवल सूचक कहते हैं। तो आप याद रखिएगा प्राकृतिक के अंदर कौन-कौन सी, आपकी लाल पत्ता गोभी, ये सभी हमारे नोट्स के अंदर उपलब्ध हैं, ठीक है। लाल पत्ता गोभी हो गई आपकी, हल्दी हो गई, ठीक है, हाइड्रेजिया, ये सभी याद रखिएगा आप, हाइड्रेजिया, पेटूनिया, पेटूनिया और जेरोनियम या जेरियानियम भी बोल सकते हैं आप, जेरियानियम या जेरोनियम, ठीक है, और आपका लिटमस, ये सारे के सारे किसमें आते हैं, आपके प्राकृतिक सूचक के अंदर आते हैं, ठीक है। इस बात को आप याद रखिएगा। अब देखिए इस क्वेश्चन को देखो आप, ये आपका एस्टेट 2023 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है ये, तो हमारे नोट्स में से एज इट इज था कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल क्षार का सूचक है। अम्ल क्षार का सूचक है आपका सिरका है, चूने का पानी है, हल्दी है या फिर बेकिंग सोडा है। तो बताइए इसमें से क्या है। एकदम इजी आंसर था, क्या है, हल्दी। हल्दी आपका सूचक है, अम्ल क्षार का सूचक। हमने जस्ट अभी पढ़ा ना, इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम अम्ल क्षार सूचक कहते हैं, या कभी-कभी केवल सूचक भी हम बोलते हैं। कौन-कौन से, लाल पत्ता गोभी, हल्दी। देखिए हल्दी का नाम दिख गया आपको, तो यही आपका एस्टेट 2023 के अंदर भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या होगा आपका, हल्दी हो जाएगा, याद रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं।
मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है? अभी मैंने जस्ट आपको एक पेट का एग्जांपल दिया था कि जब आपके पेट में जलन होती है ना, तो पेट में जलन होने का मतलब क्या है पता है? पेट में जलन होने का मतलब है आपके पेट में जो एचसीएल है ना, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जो हमारे अमाशय के द्वारा या अग्नाशय के द्वारा जो निकलता है, अमाशय के द्वारा पेट में जो हमारा एचसीएल बनता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनता है, उसकी वजह से हमारे पेट में क्या होती है, जलन होती है। हम काफी बार बोलते हैं ना कि जलन हो रही है पेट के अंदर, ठीक है, कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, ठीक है। तो उस कंडीशन के अंदर जो डॉक्टर है ना, या क्या दिया जाता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया दिया जाता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी कि एमजीओएच की होल ट्वाइस, इसका फॉर्मूला होता है एमजीओएच की होल ट्वाइस यानी कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। तो हमसे यह पूछा गया है कि इसका पीएच मान कितना होता है। अब ये तो हमें समझ में आ गया कि कितना होता है, आपका सात से ज्यादा मिलेगा। आपको ये लाइन पता है, आपको याद होगी। अगर मैं इस तरह से, चलो इसको मैं थोड़ा सा रब कर देता हूं समझाने के लिए। देखिए ये लाइन है, ये आपको पता है ना, यहां से आप ये है सात, और जो वैल्यू होती है ना जीरो से चौदह तक होती है। ये आपका पीएच स्केल है, क्या है, पीएच स्केल। एक फुटा होता है ना, फुटा की तरह ये पीएच स्केल है आपका, जिसमें जीरो से चौदह तक वैल्यू होती है। जो सात से कम वाले होते हैं ना वो सारे आपके अम्लीय होते हैं, और सात से ज्यादा वाले होते हैं ना वो आपके सारे क्या होते हैं, क्षारीय होते हैं, ठीक है। और जो सात पे जो होता है ना वो आपका उदासीन होता है। क्या होता है, उदासीन, यानी कि न तो वो अम्लीय है और न ही वो आपका क्षारीय है। अब हमने बात की कि पेट में आपका एचसीएल है यानी कि अम्ल है, तो अम्ल तो कैसा है आपका, एचसीएल हो गया, तो ये तो अम्लीय प्रकृति का हो गया है ना। अब आपको क्या चाहिए उस जलन को खत्म करने के लिए, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया चाहिए। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया की प्रकृति कैसी होगी, आपकी क्षारीय होगी। तो अब आप ऑप्शन को देखिए, 1.2 ये तो अम्लीय होता है, नहीं हो सकता भाई। 2.2 ये तो अम्लीय प्रकृति होगी, सात से कम है ना, तो ये भी आपका नहीं हो सकता। 7.4 और 10 इन दोनों में से होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा आपका 10। जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है ना, इसका पीएच मान होता है आपका 10, इस बात को याद रखिएगा। और जो 7.4 जो मैंने बताया ना, ये आपके रक्त का पीएच होता है, जो आपका ब्लड है ना, ब्लड। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ब्लड किस प्रकृति का है, तो ब्लड भी आपका क्षारीय प्रकृति का होता है, आपका बेसिक होता है। ब्लड भी आपका बेसिक होता है, बेसिक क्षारीय, ठीक है, याद रखिएगा आप। क्यों? क्योंकि इसका जो पीएच है वो आपका 7.4 है, यानी कि 7 से ज्यादा है। और जैसे ही आप 7 से ज्यादा जाएंगे तो 7.4 क्या हो गया, आपकी क्षारीय प्रकृति का हो गया, ठीक है, इस बात को आप याद रखिएगा। और जो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है ये होता है आपका 10, कितना होता है, 10 होता है। तो जैसे आपने मिल्क ऑफ मैग्नीशिया खाया, जो आपका एचसीएल था, एचसीएल के साथ आपका मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी कि एमजीओएच की होल ट्वाइस मिला, और जैसे ही मिला आपके एसिड का जो असर था वो खत्म हो गया, यानी कि आपकी जो पेट की जलन थी वो आपकी खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो मैंने इसको एक प्रैक्टिकल तरीके से आपको समझा दिया है, ठीक है। इसी तरीके से हमने वीडियो में बहुत ही अच्छे से डिटेल से इन टॉपिक को किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए मैंने यहां पे लगा दिया है आपके लिए, एक इमेज लगा दी है, आपका पीएच स्केल है 0 से 14 तक वैल्यू आपकी। तो अगर आपसे पूछा जाए ना मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, तो इसका जो पीएच मान है वो आपका 10 होगा। अगर शुद्ध जल।
शुद्ध जल का पूछा जाता है तो वो कितना होता है आपका? सात होता है शुद्ध जल का, यानी कि उदासीन। लेकिन अगर आपसे रक्त का पूछा जाता है तो रक्त देखिए आप कितना होता है, सेवन पॉइंट फोर, यानी कि ब्लड का कितना होगा आपका? सेवन पॉइंट फोर होगा। अगर नींबू के रस के बारे में पूछा जाए तो टू पॉइंट टू, यानी कि आपका अम्लीय है। और वैसे भी आपको पता है जो आपका जो नींबू है कैसा होता है, खट्टा होता है ना, और खट्टी प्रकृति किसकी होती है, आपकी अम्ल की होती है। तो अम्लीय कैसा हो गया आपका? टू पॉइंट टू, ठीक है। अम्लीय नींबू का रस अम्लीय होता है टू पॉइंट टू का, ठीक है। एग्जाम्पल से आप समझ गए। अगर जठर रस की बात करें हम, यानी पेट के अंदर जो रस निकलता है उसका कितना होता है आपका? वन पॉइंट टू, याद रखिएगा कितना होता है वन पॉइंट टू, जठर रस का वन पॉइंट टू, नींबू के रस का टू पॉइंट टू। अगर आपका शुद्ध जल का पूछा जाता है तो सेवन होता है, यानी कि उदासीन है। अगर आपसे रक्त का पूछा जाता है तो सेवन पॉइंट फोर है। अगर आपसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया पूछा जाता है तो आपका टेन है, जो कि मैंने आपसे क्वेश्चन के अंदर पूछा है। और अगर आपसे पूछा जाए सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड का मतलब है N A O H, N A O H, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड अगर आपसे पूछा जाता है तो उसका कंप्लीटली चौदह होता है, सबसे ज्यादा क्या होता है चौदह, याद रखिएगा, ठीक है। तो इन सभी वैल्यू को आप याद रख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है आपका हमारा शरीर का जो पीएच परास है ना वो कितना है, किस बीच में कार्य करता है। पीएच परास का मतलब हो गया जो हमारी पीएच वैल्यू की जो रेंज है ना, पीएच रेंज वो कितनी है, यानी कि जो हमारा शरीर है ना किस पीएच के बीच में कार्य करता है, सही तरीके से परफॉर्म करता है, कार्य करता है। ऑप्शंस को देखिए आप, 5.4 से 5.7, 6.2 से 6.8, 7.0 से 7.8 और इनमें से कोई नहीं, ठीक है। फिर से देख सकते हैं आप, 5.5 से 5.7, 6.2 से 6.8, 7.0 से 7.8 और इनमें से कोई नहीं। तो यहां पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा 7.0 से 7.8। ये हमारे शरीर का परिसर है, पीएच परिसर है, जिस बीच में जो हमारा बॉडी है ना, हमारी बॉडी सही तरीके से काम करती है। तो ये पीएच मान है, पीएच मान की रेंज है 7.0 से 7.8, याद रखिएगा आप, ठीक है। अब देखते हैं एक्सप्लेनेशन को। देखिए आप, ये सभी नोट्स में इंक्लूड है भाई, ठीक है। तो अगर आपको नोट्स लेने हैं तो सिर्फ और सिर्फ आप नोट्स भी ले सकते हैं। देखिए आप, हमारा शरीर 7.0 से 7.8 पीएच परास के बीच में कार्य करता है, आंसर मिल गया। जीवित प्राणी केवल संकीर्ण पीएच परास परिसर में ही जीवित रह सकते हैं। और वर्षा के जल का पीएच मान पूछा जाए ना तो 5.6 से कम होता है। वर्षा के जल की पीएच मान जब 5.6 से कम हो जाता है ना तो वह अम्लीय वर्षा कहलाती है। यानी कि जो अम्लीय वर्षा है, अम्लीय वर्षा, इसका जो पीएच मान कितना होता है 5.6 से कम होता है, 5.6 से कम। अगर 5.6 से कम है किसी भी वर्षा का पीएच मान, यानी कि वो कैसी है, आपकी अम्लीय वर्षा है। और अम्लीय वर्षा के अंदर आपको पता है ना क्या मिलते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड, सल्फ्यूरिक और नाइट्रिक एसिड।
सल्फ्यूरिक एसिड व नाइट्रिक एसिड, ये जब दोनों मिलते हैं ना तब क्या मिलती है, आपकी अम्लीय वर्षा होती है, ठीक है। इन दोनों के मिलने से सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड अगर चल रहा है यानी कि आप वो आपकी क्या है, आपकी अम्लीय वर्षा है। आगे देखते हैं, अम्लीय वर्षा का जल जब नदी में प्रवाहित होता है तो नदी के जल का पीएच का मान क्या हो जाता है, आपका कम हो जाता है। ऐसी नदी में जलीय जीवधारियों की उत्तरजीविता कठिन हो जाती है। उत्तरजीविता का मतलब होता है उनका जो जीना है ना, जीवन, जो जीवन जीते हैं वो जीवन जो है उसकी उम्र है, जो उनकी एज है वो क्या हो जाती है, आपकी कम हो जाती है। उनके लिए जीना जो है ना वो मुश्किल हो जाता है जब पीएच मान आपका क्या हो जाए, कम हो जाए। याद रखिएगा। तो हमारे शरीर का पीएच मान कितना होता है परास, सेवन पॉइंट एट से सेवन पॉइंट जीरो से सेवन पॉइंट एट, सेवन पॉइंट जीरो से सेवन पॉइंट एट आपको याद रखना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर सी। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए आप, दांतों का इनेमल जो शरीर का सबसे कठोर भाग है किसका बना होता है। देखिए इनेमल, इनेमल जो होता है ना वो दांतों के ऊपर होता है, ठीक है। तो ये हमारे शरीर का सबसे कठोर भाग होता है इनेमल, ठीक है। तो दांतों का जो इनेमल होता है वो शरीर का सबसे कठोर भाग है। तो ये आपका किसका बना होता है। अब देखिए आप, कैल्शियम कार्बोनेट का यानी कि C A C O three calcium carbonate, calcium hydroxide का यानी कि C A O H calcium hydroxide, calcium hydroxy apatite का या फिर कैल्शियम सल्फेट का। तो यहां पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा आंसर नंबर सी। जो आपके दांतों के ऊपर इनेमल होता है, जो शरीर का सबसे कठोर भाग है, वो किसका बना होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट का। किसका, कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट का बना होता है हमारे दांतों का इनेमल, जो शरीर का सबसे कठोर भाग है, याद रखिएगा आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्सप्लेनेशन को देखिए आप। दांतों का इनेमल जिसे हम बोलते हैं दंतवल्क, क्या बोलते हैं, दंतवल्क भी बोलते हैं। ये किसका बना होता है, आपका कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट। किसका, कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट का बना होता है। और ये किसका भाग होता है, आपके कैल्शियम फास्फेट का क्रिस्टलीय रूप होता है। किसका, कैल्शियम फास्फेट का क्रिस्टलीय रूप होता है। कैल्शियम फास्फेट का क्रिस्टलीय रूप होता है आपका कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट, जो दांतों के इनेमल का बना होता है, ठीक है, याद रखिएगा। जो शरीर का क्या होता है, सबसे कठोर भाग, समझ गए आप। अब आगे देखिए, यह जल में नहीं घुलता। जो आपका कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट है ना, ये आपका जल के अंदर नहीं घुलता है। लेकिन अगर मुंह का जो पीएच मान है ना, अगर हमारा जो मुंह है तो मुंह हमारा कैसा होता है अंदर से, भाई अम्लीय भी हो सकता है, क्षारीय भी हो सकता है। तो मुंह के अंदर का जो पीएच मान है ना, अगर वो 5.5 से कम हो गया ना, तो यह जो इनेमल है ना, ये आपका संक्षारित होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि नष्ट होना स्टार्ट हो जाता है। तो मुंह में उपस्थित बैक्टीरिया भोजन के पश्चात मुंह में अवशिष्ट शर्करा एवं खाद्य पदार्थों का निम्नीकरण करके अम्ल उत्पन्न करते हैं। अब इसका मतलब समझाता हूं मैं, चलो आपको। आपने खाना खाया, ठीक है, मैं एक तरह से ऐसे बना लेता हूं, ये आपका, आपका मुंह है ऐसा मान लो आप, ठीक है, और यहां पे ये आपके दांत हैं, ठीक है, ये जो लाइन खींच रहा हूं ये आपके दांत हैं। देखिए ड्राइंग नहीं आती है मुझे अच्छे से, इसलिए मैं ऐसे दांत बना रहा हूं। यहाँ पे दांत हैं, ये आपका मुंह है कंप्लीट, ठीक है। आपने खाना खाया तो खाना खाने के बाद क्या होता है ना, ये जो दांत हैं इन दांतों के बीच में भी तो आपका खाना जम जाता है, जम जाता है ना। इन खाने के बीच में क्या होता है, आपका खाना जो है जम जाता है। और इन खानों में क्या होंगे, जो आपके पदार्थ है ना, छोटे छोटे जीव हैं जो हमारे मुंह के अंदर है, वो इस खाने को क्या कर देते हैं, सड़ा देते हैं, गला देते हैं और क्या बना देते हैं, आपके अम्लीय बना देते हैं, अम्ल बना देते हैं। तो इस अमल के बारे में बात की जा रही है। अगर ये अमल जो है ना आपका 5.5 से कम हो गया ना, इसकी प्रकृति मुंह के अंदर की अम्लीय प्रकृति 5.5 से कम हो गई ना, तो आपके दांतों के ऊपर जो इनेमल है ना वो आपका नष्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इनेमल एक अच्छी चीज है जो दांतों के ऊपर होता है, ठीक है, ये दांतों को सेफ रखता है, अच्छा रखता है। इसलिए बोला जाता है कि खाना खाने के बाद हमेशा आप ब्रश कीजिए। अगर खाना खाने के बाद आप ब्रश करते हैं ना अच्छे से, तो खानों के बीच में जो, दांतों के बीच में जो खाना फंसा रहता है ना, वो आपका निकल जाता है। अगर ये निकल जाता है तो नॉर्मल सी बात है आपके मुंह में अमल नहीं बनेगा, अम्लीय प्रकृति 5.5 से कम नहीं होगी, और अगर ये कम नहीं होगी तो आपका जो क्या है एनेमल है वो आपका सुरक्षित रहेगा, वो आपका नष्ट नहीं होगा। तो इसलिए बोलते हैं कि खाना खाने के बाद क्या कीजिए, आप ब्रश कीजिए। समझ गए ना आप मेरा कहने का तरीका, बस यही बात थी मेनली। अब आगे बढ़ते हैं, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, calcium hydroxy apatite, calcium hydroxy apatite, याद रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है आपका नेटल। नेटल क्या है जिसके डंक से मेथोनाइक अम्ल के स्राव से दर्द होता है। यानी कि नेटल आपके बारे में पूछा गया कि नेटल क्या चीज है जिसमें इसके डंक में क्या होता है, आपका मेथेनोइक अम्ल होता है, मेथेनोइक अम्ल। और मेथेनोइक अम्ल जब आपके शरीर के ऊपर लगेगा ना तो आपको दर्द होगा इस मेथेनोइक अम्ल से। तो अगर आपको याद हो तो चिट्टी होते हैं ना, चिट्टी, तो चिट्टी का आपका डंक होता है, इसके अंदर भी मेथेनोइक अम्ल होता है। क्या होता है, मेथेनोइक अम्ल होता है। तो आपसे यह पूछा गया कि जो नेटल है ना, नेटल क्या है, एक पौधा है, एक कीड़ा है, एक चींटी है, या फिर बिच्छू है। तो जो नेटल है ना वो एक आपका पौधा है, एक शाकीय पौधा। और इसके ऊपर है ना, जैसे मान लो ये आपके पौधा है, ठीक है, तो इस पौधे की जो पत्तियां है ना, इसमें छोटे छोटे बाल होते हैं जो डंक की तरह काम करते हैं, ठीक है। जैसे आपने इस पौधे को छुआ ना, इन पत्तियों को छुआ, तो जो डंक है ना आपके, जो आपकी जो खाल है ना, इसके अंदर चुभ जाएंगे, ये आपकी जो स्किन है ना इसके अंदर लग जाएंगे, और उसमें क्या होगा, आपके मेथेनोइक अम्ल का स्राव होगा इन पत्तियों से, इस डंक से, और जो क्या करेगा, आपको दर्द का एहसास कराएगा। तो नेटल क्या है, नेटल आपका एक पौधा है, एक शाकीय पौधा है, याद रखिएगा आप इस बात को, ठीक है। समझ गए आंसर? तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर ए, एक पौधा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, एक्सप्लेनेशन को देखिए आप, ये देखिए आप, प्रकृति उदासीनीकरण के विकल्प देती है। नेटल एक शाकीय पौधा है, ये देख रहे हैं ना आप पौधा, और इसके देखिए पत्तियां, पत्तियों पर क्या दिख रहा है आपको, डंक से दिख रहे हैं।
ठीक है, तो इनके अंदर होता है आपका मेथनोइक अम्ल, जो आपके स्किन के अंदर इन पत्तियों को जब आप छुएंगे ना तो आपके स्किन के ऊपर जो ये डंक है ना ये लगेंगे और इनमें से मेथनोइक अम्ल निकलेगा और वो क्या करेगा, आपको नुकसान पहुंचाएगा, आपको दर्द देगा। ठीक है, तो नेटल एक शाकीय पौधा है, यही मैंने आपसे पूछा था, जो जंगलों में उपजता है। इसके पत्तों में डंकनुमा बाल होते हैं जो अगर गलती से छू जाए तो डंक जैसा दर्द होता है। इन बालों से मेथनोइक अम्ल का स्राव होने के कारण यह दर्द होता है। तो इन दर्द का कारण क्या है? आपका मेथेनोइक अम्ल, जो कहां से निकलता है? इनके बालों से, जो पत्तियों के ऊपर ये डंक जैसे बाल है ना, इनसे निकलता है ये, याद रखिएगा। पारंपरिक तौर पर इसका इलाज डंक वाले स्थान पर डाक पौधे की पत्ती रगड़कर, देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट है क्वेश्चन कि अगर आपके नेटल पौधे से अगर आपको डंक लग गया तो कौन सा वो पौधा है जिसकी पत्ती रगड़कर आपके दर्द को कम किया जा सकता है, आपके जो दर्द है इसको ठीक किया जा सकता है। कौन सा पौधा है? डाक का पौधा। डाक के पौधे की पत्ती रगड़कर हम इस डंक को क्या कर सकते हैं, इसका इलाज कर सकते हैं। ये पौधे अधिकतर नेटल के पास ही पैदा होते हैं, यानी कि जहां पे आपका नेटल का पौधा मिलेगा ना वहीं पे आपको डाक का पौधा मिलेगा। डाक का पौधा क्यों? नेटल ने आपको दर्द दिया और डाक क्या करेगा, आपके दर्द को ठीक कर देगा। तो ये दोनों है ना, ये दोनों पौधे आपके आसपास ही उगते हैं। क्या आप डाक पौधे की प्रकृति का अनुमान लगा सकते हैं? ठीक है, तो ये था आपका, समझ में आ गया आपका। तो नो नेटल है वो आपका शाकीय पौधा है, आपको ये याद रखना है। और वो किसके क्या निकालता है, आपके मेथनोइक अम्ल निकालता है। और इसका इलाज कौन है, आपका डाक का पौधा है। तो ये तीन से चार चीजें हैं जो आपको याद रखनी है यहाँ पे। ठीक है, समझ गए। अब आगे बढ़ते हैं। प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षारक, प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षारक के पीएच का मान कितना होता है? प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षारक के पीएच का मान कितना होता है? देखिए यहां पे तीन तरह की चीजें होती हैं। एक तो मैं लिखूं प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग एसिड। ठीक है, प्रबल अम्ल व प्रबल क्षारक, यानी कि आपका जो एसिड है वो भी स्ट्रॉन्ग है और जो आपका बेस है वो भी स्ट्रॉन्ग है। एक तो ये हो गई आपकी कंडीशन। एक दूसरी कंडीशन आपके पास जो मैंने क्वेश्चन में पूछी है, क्या? प्रबल अम्ल, प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षारक, ये आपकी सेकंड कंडीशन हो गई। और एक मैंने थर्ड बोल दिया, थर्ड मैंने क्या बोल दिया कि आपका प्रबल क्षारक, यानी कि जो बेस है ना वो आपका स्ट्रॉन्ग है, वह दुर्बल अम्ल। अब यहां पे मैंने क्या कर दिया, जो एसिड था उसको मैंने दुर्बल कर दिया। तीनों कंडीशन समझ गए। एक तो दोनों ही प्रबल है, प्रबल भी अम्ल है आपका और प्रबल ही आपका क्षार है, यानी कि स्ट्रॉन्ग ही आपका एसिड है और स्ट्रॉन्ग ही आपका बेस है। दूसरी कंडीशन मैंने बना दी कि प्रबल तो आपका एसिड है लेकिन दुर्बल आपका क्षार है, यानी कि बेस है ना वो दुर्बल है आपका। और तीसरी कंडीशन मैंने क्या बना दी, अब की बार मैंने जो क्षारक है ना उसको प्रबल बना दिया और अम्ल को क्या बना दिया मैंने, दुर्बल बना दिया। ठीक है, तीनों कंडीशन समझ गई। अब मैं अगर तीनों का पीएच मान अगर आपसे पूछता हूं तो आप क्या बताओगे?
भाई एक बात बताइए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया था कि अम्ल और जो क्षार होते हैं ना, वो एक दूसरे के प्रभाव को खत्म करते हैं। हमेशा चीजों को लिंक करके पढ़िए आप। प्रबल अम्ल प्रबल क्षार, जब दोनों ही स्ट्रोंग है और आपस में दोनों लड़ेंगे तो सीधा और सिंपल सी बात है, कोई नहीं जीतेगा। काम क्या हो जाएगा आपका, ड्रा हो जाएगा, क्योंकि दोनों प्रबल हैं, दोनों स्ट्रोंग हैं। तो इसका पीएच मान क्या होगा आपका, सात। क्यों? क्योंकि एक दूसरे के प्रभाव को खत्म कर देंगे और क्या हो जाएंगे आपके, उदासीन हो जाएंगे। समझ गए कंडीशन। अब दूसरा आइए आप, आपकी बार मैंने बोला प्रबल अम्ल है भाई और दुर्बल क्षार है। एक बात बताइए, अम्ल है स्ट्रोंग और क्षार क्या है आपका, क्या है, दुर्बल है, स्ट्रोंग नहीं है। तो एक बात बताइए, अगर दोनों की लड़ाई होती है तो कौन जीतेगा भाई? अम्ल अगर आपका स्ट्रोंग है, क्षार आपका दुर्बल है, तो कौन जीतेगा लड़ाई में? अम्ल जीतेगा। सीधी सिंपल सी बात है। अम्ल आपका प्रबल है, स्ट्रोंग है, दुर्बल आपका क्या है, क्षार है। दोनों की लड़ाई में कौन जीतेगा? आपका अम्ल जीतेगा, क्योंकि ये स्ट्रोंग है। समझ गए? अब एक खुद बताइए मुझे, अगर मैं इस टेबल को बनाता हूं, यहां पे मैंने सात लिया, यहां पे मैंने जीरो लिया, यहां पे मैंने चौदह लिया, और मुझे पता है सात से कम है तो क्या है आपका अम्लीय है, तो सात से ज्यादा तो क्या है आपका क्षारीय है। और मैंने अभी क्या बताया कि प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार की आपने लड़ाई करवाई और लड़ाई में प्रबल अम्ल जीता, तो अम्लीय प्रकृति कैसी आएगी आपकी, सात से कम आएगी। तो सेकंड वाली कंडीशन क्या हो जाएगी आपकी, सात से कम हो जाएगी। यानी कि प्रबल अम्ल व दुर्बल क्षार के पीएच का मान कितना होगा, सात से कम होगा। समझ गए आप लॉजिक को जो मैंने समझाया। अब थर्ड पे आ जाइए। अब की बार मैंने बोला कि प्रबल तो आपका क्षार है और दुर्बल आपका अम्ल है, यानी कि आपने प्रबल क्षार, प्रबल बेस है, आपने प्रबल क्षार की और दुर्बल अम्ल की लड़ाई करवा दी। अब कौन जीतेगा? जो प्रबल होगा, जो स्ट्रोंग होगा। तो आपकी बार स्ट्रोंग कौन है? आपका क्षार स्ट्रोंग है, तो आपका क्षार जीत गया भाई लड़ाई के अंदर। और अगर क्षार जीत गया तो प्रकृति कैसी होगी? वो क्षारीय प्रकृति रखेगा ना, वो अपनी अगर टेरिटरी बनाएगा कैसी बनाएगा? क्षारीय ही तो बनाएगा। तो क्षारीय कैसा होता है आपका? सात से ज्यादा। तो इसकी कंडीशन क्या हो जाएगी आपकी? सात से ज्यादा हो जाएगी। तीनों कंडीशन मैंने एक साथ आपको समझा दी। प्रबल अम्ल है, प्रबल क्षार है तो सात आएगी आपकी पीएच मान। अगर प्रबल अम्ल है और दुर्बल क्षार है तो सात से कम आएगा। लेकिन अगर प्रबल क्षार है और दुर्बल अम्ल है तो क्या आएगा आपका? सात से ज्यादा आएगा। समझ गए? तीनों के तीनों कंडीशन को आप अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये चीज हमने नोट्स में भी एग्जैक्ट क्लियर कर रखी है और इसी तरीके से मैंने वीडियो में बहुत अच्छे से पढ़ाया है, याद रखिएगा आप, ठीक है। अब देखिए, प्रबल अम्ल एवं प्रबल क्षारक के लवण के पीएच का मान सात होता है, ये मैंने बता दिया था। दोनों अगर प्रबल प्रबल है तो सात आएगा, और यानी कि ये उदासीन है, मैं ये भी बोल चुका हूं आपको। जबकि प्रबल अम्ल एवं दुर्बल क्षारक के लवण का पीएच मान क्या होगा? सात से कम। क्यों? क्योंकि प्रबल अम्ल है आपका और दुर्बल क्षार है, लड़ाई में कौन जीतेगा? प्रबल अम्ल जीतेगा। लेकिन आगे देखिए, यानी कि ये अम्लीय होते हैं, ये तो समझ गए आप, सीधी सिंपल सी बात है। अगर मैं प्रबल क्षारक लूंगा और दुर्बल अम्ल ले लूंगा, कौन जीतेगा लड़ाई में? प्रबल क्षारक जीतेगा भाई। तो अगर क्षार जीता तो क्या रखेगा पीएच का मान? सात से ज्यादा रखेगा।
और कैसा हो जाएगा? अपनी प्रकृति को, अपनी टेरिटरी को, अपने एरिया को कैसा बनाएगा? क्षारीय बनाएगा। समझ गए? तो ये था आपका करेक्ट आंसर। क्या हो जाएगा? अब यहां पे हमसे पूछा था प्रबल अम्ल एवं दुर्बल क्षार, यानी कि सात से क्या होगा आपका? कम होगा। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर नंबर बी। आप समझ गए होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक्सप्लेनेशन मैंने दे दी है, आगे बढ़िए। नेक्स्ट आपका क्लोर क्षार क्लोरीन। क्लोर क्षार क्लोरीन जो प्रक्रिया है इसमें कौन सा उत्पाद बनता है, और इसको हम बोलते हैं सोडियम प्रक्रिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? सोडियम जो प्रोसेस है, सोडियम प्रोसेस, सोडियम प्रोसेस भी बोलते हैं, यानी कि सोडियम प्रक्रिया। क्या बोलते हैं? सोडियम प्रक्रिया भी बोलते हैं हम इसको, याद रखिएगा आप। तो ऑप्शंस को देखिए आप, जो क्लोर क्षार क्लोरीन या फिर सोडियम प्रक्रिया है, सोडियम प्रोसेस है, उसके अंदर कौन सा आपका उत्पाद बनता है? तो सोडियम क्लोराइड बनता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है, कैल्शियम क्लोराइड बनता है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। तो सीधा और सिंपल सा है, ना तो कैल्शियम क्लोराइड बनेगा क्योंकि मैं बता चुका हूं इसका नाम सोडियम प्रोसेस भी है, और ना ही क्या बनता है आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। बचे आपके दो, क्या? सोडियम क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब जिसने क्लोर क्षार देखा ना, यानी क्लोरीन देखा, वो सीधा और सिंपल से कहां पे भागेगा? सोडियम क्लोराइड की तरफ भागेगा, लेकिन गलत हो जाएगा भाई। यहां पे जो करेक्ट आंसर आएगा ना वो आंसर नंबर बी आएगा। क्या बनेगा आपका? सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। देखते हैं हम एक्सप्लेनेशन को, चलिए देखिए आप, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन यानी कि लवण जल से विद्युत प्रवाहित करने पर यह वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करता है। इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? क्लोर क्षार या क्लोरीन या फिर क्लोर या फिर सोडियम प्रोसेस या सोडियम प्रक्रिया कहते हैं, क्योंकि इसमें जो निर्माण, जो आपका उत्पाद निर्मित होता है ना, वो आपका हाइड्रोक्साइड होता है। और हाइड्रोक्साइड कैसी प्रकृति के होते हैं? आपकी क्षार प्रकृति के। ये भी आपको याद रखना है। तो देखिए आप, आपने क्या लिया? Two N A C L, two N A C L यानी कि दो मोल आपने क्या लिए? सोडियम क्लोराइड के लिए लिए। प्लस में आपने क्या किया? Two H two O, two H two O, ठीक है, ये भाई ओ है ना, टू एच टू, यहाँ पे टू यहाँ नीचे आएगा, ये इसको थोड़ा सा आप करेक्ट कर लेना, टू एच टू ओ यानी कि आपने जल के दो मोल ले लिए, ठीक है। क्या बन गया आपका? Two N A O H, two N A, two H it is, N A के साथ ओ एच लग जाएगा, यहां से एक ओ एच आ जाएगा, तो two N A O H plus में आपका C L two chlorine gas बन जाएगी और प्लस में आपकी हाइड्रोजन गैस बन जाएगी, यहां पे भी एच टू नीचे आएगा ये, ठीक है, क्या बन जाएगी? H two gas, chlorine gas और सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो क्या पदार्थ बना आपका, उत्पाद क्या बना भाई? इस साइड जो होते हैं ना वो आपके बनते हैं, वो मिलकर बनते हैं, वो ये उत्पाद नहीं होते, उत्पाद आपके इस तरफ होते हैं, ये आपके अभिकारक होते हैं और ये होते हैं आपके उत्पाद जो बनते हैं। तो क्या बना आपका? सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? आंसर नंबर बी। आप समझ गए होंगे, ठीक है, वीडियो में हमने अच्छे से कर रखा है इनको। अब आगे बढ़ते हैं।
अब नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से किस जल में क्रिस्टलाइजेशन का जल नहीं होता है। अब ये आपका chandigarh prt 2022 वाले के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है। अब काफी लोग पता नहीं इसमें क्या सोचते हैं, किस तरह से सोचते हैं, एकदम इजी क्वेश्चन है बच्चों वाला कि निम्नलिखित में से किस जल में क्रिस्टलाइजेशन का जल नहीं होता, ये आपसे पूछा है। अगर मैं आपसे ब्लू विट्रोल के बारे में पूछूं तो अगर किसी को ब्लू विट्रोल का फॉर्मूला पता है ना, तो ये क्वेश्चन एकदम ही इजी है। ब्लू विट्रोल, तो ब्लू विट्रोल होता है आपका कॉपर सल्फेट, और इसका जो फॉर्मूला है ना वो इस तरह से लिखा जाता है C U S O four into में फाइव एच टू ओ। ठीक है, अगर मैं बेकिंग सोडा के बारे में बात करता हूं, एक आपका वॉशिंग सोडा होता है, एक होता है आपका बेकिंग सोडा। अगर मैं बेकिंग सोडा के बारे में बात करूं तो इसका फॉर्मूला होता है N A H C O three. ठीक है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट अगर बोला जाए तो। एक होता है आपका वॉशिंग सोडा, ठीक है, वॉशिंग सोडा, और वॉशिंग सोडा का जो फॉर्मूला होता है ना वो होता है आपका N A two C O three into में टेन एच टू ओ। ये होता है आपका वॉशिंग सोडा का फॉर्मूला। और एक होता है आपका जिप्सम, क्या होता है जिप्सम, और जिप्सम का जो फॉर्मूला होता है ना वो होता है आपका calcium sulphate, C A S O four into में टू एच टू ओ। ये होता है आपका जिप्सम का फॉर्मूला। अगर यहां से आपको मैं एक चीज और बताऊं, आपने प्लास्टर ऑफ पेरिस सुना है? प्लास्टर ऑफ पेरिस, आपने प्लास्टर तो सुना होगा, जब किसी का एक्सीडेंट हो जाता है, कोई हड्डी वगैरह टूट जाती है, तो हम क्या करवाने जाते हैं, हम बोलते हैं ना प्लास्टर करवाने जा रहे हैं, प्लास्टर भी बोल देते हैं हम। तो प्लास्टर वो आपका इसी से बनता है, बस उसमें डिफरेंस इतना होता है, यहाँ पे सी ए एस ओ फोर है, वहां पे बाद में टू एच टू ओ नहीं आता, वन बाई टू आ जाता है, one by two H two O. तो जैसे ही one by two H two O बनता है ना, तो वो आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है। चलो ये तो बात की बात है, इसको छोड़ो आप। अब इस क्वेश्चन को देखिए आप, यहाँ पे हमने क्या बात की, क्रिस्टलाइजेशन का जल नहीं होता। अब इन चारों को अगर आप देखते हो, यहाँ पे आपको इसमें कुछ कॉमन चीज दिखाई दे रही है, अच्छे से देखो आप, कुछ कॉमन दिखाई दे रहा है भाई। आपने देखा यहाँ पे भी आपको एच टू ओ नजर आ रहा है अलग से, यहाँ पे भी क्या दिखाई दे रहा है आपको एच टू ओ दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे भी आपको एच टू ओ दिखाई दे रहा है, लेकिन एकमात्र ये ऐसा है जिसके फॉर्मूले के अंदर अलग से एच टू ओ नहीं लग रहा। तो यही क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा। क्रिस्टलाइजेशन का जल का मतलब यह होता है कि उसके अंदर अलग से जल विद्यमान है, उसके अंदर अलग से जल विद्यमान है, यानी कि प्रेजेंट है उसमें जल अलग से। तो ब्लू विट्रोल यानी कि कॉपर सल्फेट के अंदर देख सकते हैं अलग से फाइव एच टू है। वॉशिंग सोडा यानी कि सोडियम कार्बोनेट में आप देख सकते हैं अलग से आपका जल विद्यमान है, प्रेजेंट है। जिप्सम में आप देख सकते हैं अलग से क्या है आपका जल प्रेजेंट है, जल विद्यमान है। समझ गए आप? तो बचा क्या आपका बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा आपका एकमात्र ऐसा है जिसके अंदर अलग से जल नहीं है, और अलग से जल नहीं है तो यही क्या होगा आपका करेक्ट आंसर होगा।
यानी कि इसके अंदर आपका क्रिस्टलाइजेशन का जल नहीं है। और ये चीज भी हमारे नोट्स के अंदर आपको इजीली मिल जाएगी। ये अलग-अलग जगह दे रखी थी इसलिए मैंने आपको अलग से नहीं दिखाया, ठीक है, समझ गए आप। तो ये था आपका आज का सेशन साइंस का, ठीक है। तो अब हमारी जो एसएसटी है वो कंप्लीटली वीडियो कोर्स में हो चुकी है। आपके साइंस के भी मैक्सिमम चैप्टर मैं करवा चुका हूं, जो चैप्टर बचे हुए हैं 3 से 4 दिन में हम उनको खत्म कर लेंगे। और इतने ही बेस्ट तरीके से हम मैथमेटिक्स एनसीईआरटी और कॉम्पिटेटिव मैथमेटिक्स की तो मैं पीडीएफ अपलोड कर चुका हूं, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ हमें वीडियो करनी है जल्दी जल्दी, ठीक है। तो आपका जो सभी सब्जेक्ट है ना, आईसीटी वगैरह सब बहुत ही अच्छे और बेस्ट तरीके से कंप्लीट होंगी हमारी वीडियो कोर्स में। लेकिन जिनको सिर्फ और सिर्फ नोट्स चाहिए तो वो आराम से नोट्स भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ और सिर्फ इतना ही था। धन्यवाद, थैंक यू।